We are live now, welcome to ask classes. So well, कैसे मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, लीजिए भाई साहब अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए एक तगड़ा वाला न्यूज़ निकल करके सामने आया है। अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए कुछ तबाही मचाने वाले हैं इस बार एमपी बोर्ड वाले। एमपी बोर्ड ने बहुत तगड़ी तैयारी की है, लेकिन टेंशन की कोई बात नहीं, वीडियो के एंड में इसका फुल सोल्यूशन ही बताऊंगा। और जब तक तुम वीडियो को पूरा नहीं देखोगे तो हो सकता है वीडियो के स्टार्टिंग में सुनते ही तुम्हारे दिल की धड़कनें बढ़ जाए, तुम्हारा heart beat up and down होने लगे, तुम्हें कुछ पता ना चले और तुमको लगा कि अब क्या होगा हमारा अर्धवार्षिक परीक्षा में। एंड फाइनली जब तुम वीडियो को एंड तक देख लोगे तो एक एक पॉइंट को बहुत अच्छे से समझ जाओगे। देखो भाई साहब, आज है 20/11/2023, मतलब 20 नवंबर है और आज के दिन ही माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश बोर्ड द्वारा एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया, जिसमें अर्धवार्षिक परीक्षा के प्रश्न पत्र को लेकर के और परीक्षा संचालन के बारे में दिशा निर्देश जारी किया गया है। मेरे कहने का मतलब ये है, ये बताएं हैं कि आपका पेपर कहां से बनेगा, कब आपके प्राचार्य के वेबसाइट में भेजा जाएगा और कब आपके स्कूल में प्रिंट होकर के पेपर आ जाएगा, पेपर कितने सेटों में बनेगा, क्या जिला बाई जिला पेपर रहेगा या फिर पूरे मध्य प्रदेश भोपाल का एक ही पेपर रहने वाला है। देखो भाई साहब, जैसे मैं आगे बढ़ता हूं तो यहां पर लिखा कि संदर्भित पत्र में शैक्षणिक सत्र 2023-24 कक्षा नौवीं से लेकर के 12वीं तक की अर्धवार्षिक परीक्षा का टाइम टेबल जारी कर दिया गया है, जो कि 6 तारीख से आप सबका एग्जाम स्टार्ट है। उसी के बारे में कुछ निर्देश जारी किया गया है। ठीक है, सबसे पहला बिंदु कहता है कि राज्य स्तर से अर्धवार्षिक परीक्षा का प्रश्न पत्र 2 सेटों में संलग्न होगा। समझ गए? और 1/12/2023 को जिला शिक्षा अधिकारी के लॉगिन पर उपलब्ध कराए जाएंगे। मतलब मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा 2 सेटों में पेपर आपके जिला शिक्षा अधिकारी के वेबसाइट में भेजा जाएगा। समझ गए? पहला पॉइंट यही कहता है, मतलब पेपर आएगा 2 सेटों में, सेट नंबर ए और सेट नंबर बी। अब देखो आगे बात को सुनो। अब आपके जिला शिक्षा अधिकारी का काम क्या रहेगा कि अपने स्कूल के प्राचार्य को पकड़ो, प्राचार्य को पकड़ करके 2 समिति बनाओ और उनसे बोलो कि मास्टर साहब आप दो दो पेपर बनाओ। मतलब टोटल मध्य प्रदेश में है 52 जिले, मतलब एक जिले से बनेगा 2 पेपर, मतलब टोटल बनेगा 110 सेट पेपर एक विषय का। समझ गए? ये इस 110 सेट पेपर में से 2 सेट का पेपर आपके स्कूल में, आपके जिला में देखने को मिलेगा। अब हो सकता है बच्चों के उन्हें प्रश्न हो, क्या सभी जिले का सेम रहेगा? तो हाँ बेटा, सभी जिले का सेम पेपर रहेगा, बस 110 सेट पेपर बनाया जाएगा कड़ाई के लिए। कोई भी सेट आ सकता है, कोई भी सेट आ सकता है, कोई भी जिले का पेपर आ सकता है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट कह रहा है कि जिला शिक्षा अधिकारी के जो पोर्टल में जो पेपर आएगा उस पेपर को वो दो सेटों में बांट करके अलग-अलग स्कूल में भेजेगा। देखो कैसे, सपोज करो कि आपके जिले में 50 स्कूल है, ठीक है, इस 50 स्कूल को बांटेगा 25-25 में, समझना 25-25 में, तो 25 स्कूल में भेज देगा सेट नंबर ए और 25 स्कूल में भेजेगा सेट नंबर बी। आप समझ गए, मतलब सभी स्कूल का पेपर सेम तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन अगर सेट नंबर ए आ रहा है तो सभी स्कूल का set number A same paper रहेगा, और सेट नंबर बी आ रहा है तो सभी स्कूल का set number B same paper रहेगा। इसलिए अब आपको दो सेटों में तैयारी करनी है। मैं उम्मीद करता हूं समझ में तो आ ही गया होगा। चलिए भैया आगे देख लेते हैं। अब गोपनीयता को बरकरार रखने के लिए आपके प्रिंसिपल के द्वारा फोटोकॉपी कराया जाएगा। फोटोकॉपी का जो पैसा होगा वो स्कूल के प्रिंसिपल साहब देंगे। हो सकता है किसी स्कूल के प्रिंसिपल साहब बहुत कोचिया टाइप से हों, है ना, बच्चे बोला करते हैं अरे यार प्रिंसिपल साहब ना तो किताब देते, ना तो लैब ले जाते, ना तो प्रयोग कराते, ना तो कुछ करते। अब उनको पैसा देना पड़ेगा अपने जेब से फोटो कॉपी कराने के लिए। और गोपनीयता बरकरार रखने के लिए आपको बताया भी नहीं जाएगा कि किस फोटो कॉपी की दुकान में पेपर गया है फोटो कॉपी होने। आपके पेपर के एक दिन पहले फोटोकॉपी होगा, लेकिन पेपर आ जाएगा एक तारीख को। समझ गए? चलो बेटा आगे देख लो, वही सब बातें लिखी गई है। जो सिलेबस आएगा वो नवंबर माह तक आएगा, दिसंबर तक पढ़ के मत जाना। आगे आपका रिजल्ट कब जारी होगा, तो रिजल्ट जारी होगा 22 तारीख को। 22 तारीख का आप सबका रिजल्ट जारी होगा और 30 तारीख को विमर्श पोर्टल के वेबसाइट पर अपलोड हो जाएगा। अब चाहे आप कक्षा नौवीं, दसवीं और सॉरी ग्यारहवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं के विद्यार्थी हो तो 10 परसेंटेज आपका रिजल्ट जुड़ेगा। किसमें? वार्षिक परीक्षा में। अगर कक्षा बारहवीं के हो तो आपका रिजल्ट नहीं जुड़ेगा। मतलब अगर नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं के विद्यार्थी हो तो अर्धवार्षिक परीक्षा को मजाक मत लेना, वरना तुम्हारे वार्षिक परीक्षा के परसेंटेज डाउन कर सकता है अर्धवार्षिक परीक्षा। अब देखो बेटा, अंतिम में एक चीज सुन लो, तुम टेंशन मत लो, दोनों सेट के प्रश्न पत्र आपको मिल जाएगा। कहाँ मिलेगा? टेलीग्राम पर जुड़ जाओ, फेसबुक पेज में सबसे पहले आएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, अभी से फॉलो करके रख लो, सबसे पहले उधर ही आएगा, क्योंकि यूट्यूब में पहली नज़र होती है गवर्नमेंट की। समझ गए जी? तो टेंशन मत लो, दोनों सेट मिलेगा, पीडीएफ के तौर पर मिलेगा, ठीक है। वीडियोस कम ही आएंगे, पीडीएफ के तौर पर दे दूंगा, अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, एक एक प्रश्न को अच्छे से रट लेना। अब देखो इस न्यूज़ को अगर तुम पढ़ना चाहते हो, फुल टाइम वॉच करना चाहते हो कि यार हम आराम से इत्मीनान से पढ़ लें क्या लिखा है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाओ जा करके इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर लो और पूरे पूरे न्यूज़ आर्टिकल को लिख दिया गया है उसको अच्छे से रीड कर लो। ओके स्टूडेंट्स, सो मैं वीडियो को एंड करना चाहता हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और अर्धवार्षिक परीक्षा में अच्छे परसेंटेज बनाने के लिए ask classes को फॉलो ज़रूर करना। ओके, एग्जाम के लिए all the best, love you guys.